हेलो दोस्तों, मैं प्रोफेसर अनुपम पांडे एक बार फिर आपका fundamental concepts in geography lecture series में स्वागत करता हूँ। हमारा आज का टॉपिक है Local Winds, जिन्हें हम स्थानीय पवनें भी कहते हैं। सबसे पहले लर्निंग आउटकम्स, हमारे आज के लेक्चर के ऑब्जेक्टिव्स। हम देखेंगे कि Local Winds होती क्या है और दूसरा ये स्थानीय पवनें ये किन कारणों से बनती हैं और कौन से वो कारक हैं जो इसको मॉडिफाई करते हैं, जो इसके अंदर परिवर्तन लाते हैं। देखिए, Local Winds, स्थानीय पवनें, ये स्थान विशेष की कुछ स्थितियाँ होती हैं, परिस्थितियाँ होती हैं जिनकी वजह से ये जनरेट होती हैं, ये बनती हैं और इनका प्रभाव भी एक स्थान विशेष तक ही सीमित होता है, छोटे एरिया में ये प्रभाव डालती हैं। अब बात वो कौन सी स्थानीय या विशेष स्थितियाँ हो सकती हैं या होती हैं। देखिए, इसमें सबसे पहले extremes of hot and cold regions. यदि अगर, अगर कोई, अ, स्थान विशेष है, अगर वो बहुत ठंडा है जैसे कि पोलर एरिया है, या, अ, बहुत गर्म है जैसे सहारा डेजर्ट है या हमारा राजस्थान का डेजर्ट है, अ, जून जुलाई के महीने में, तो ये स्थानीय स्तर पर Local Winds को जनरेट करता है। इसी के साथ में जब विंड्स किसी पहाड़ के, किसी ऊँचे पर्वत के ढाल के सहारे चलती हैं, चाहे वो ऊपर चढ़ रही हो या नीचे उतर रही हो, या इसके साथ में जो लैंड और वाटर, जल और जो स्थल है, इनका जो पैटर्न है, कहीं पर जल आ गया, फिर कहीं पर फिर स्थल आ गया, फिर कहीं पर बीच में वाटर बॉडी आ गई, जैसे कि आपका ब्लैक सी है, काला सागर है, कैस्पियन सागर है, या ग्रेट लेक्स रीजन है जो, अ, बृहद झीलों का क्षेत्र है उत्तरी अमेरिका में, ये अपने आसपास के क्षेत्र में Local Winds के फिनोमिना को क्रिएट करता है। कैसे क्रिएट करता है, किस तरह की विंड्स होती हैं और ये कैसे उस क्षेत्र को प्रभावित करती हैं, ये सब अभी हम लोग उदाहरण के साथ कॉन्टिनेंट वाइज देखेंगे। अब थोड़ी सी बात Local Winds की इम्पोर्टेंस की, इनके महत्व की। देखिए, इनका बहुत ज़्यादा महत्व होता है, हम कह सकते हैं मैक्सिमम महत्व होता है एग्रीकल्चर पैटर्न को डिफाइन करने में। जो कृषि का स्वरूप है, प्रतिरूप है, उसको ये बहुत तेज़ी से लोकल स्तर पर प्रभावित करती है। और इसी के साथ में लोकल स्तर पर जो ह्यूमन रिस्पॉन्स होती है, जो मानवीय प्रतिक्रिया है बदलते मौसम के साथ, जैसे, अ, हम लोग कहते हैं कि लू चलने लगी या शीतलहरी आ गई, तो आप देखिए उसका एक इमीडिएट प्रभाव होता है हमारी ह्यूमन रिस्पॉन्स पर या मानवीय प्रतिक्रिया पर। कैसे और किन क्षेत्रों में ये हमें और हमारी कृषि को प्रभावित करती है, ये सब बातें हम लोग अब समझेंगे। सबसे पहले बात उत्तरी अमेरिका की Local Winds की। इसमें सबसे महत्वपूर्ण विंड आती है चिनूक। देखिए, चिनूक की लोकेशन यहाँ पर है।
ये है, ये लोकेशन है चिनूक की। ये Winds, ये देखिए ये रॉकी माउंटेन्स है, ये पूरा ये रॉकी पर्वत है। ये Winds रॉकी माउंटेन्स के जो पश्चिमी ढाल है उनके सहारे पहले ये ऊपर चढ़ती हैं, इसके बाद रॉकी माउंटेन्स को पार करती हैं और पार करने के बाद रॉकी पर्वत की जो ईस्टर्न जो पूर्वी ढाल है उनके सहारे ये नीचे उतरती हैं। और हमको पता है कि जब हवाएँ ऊपर उठती हैं तो वो ठंडी होती हैं और जब हवाएँ नीचे की तरफ उतरती हैं तो वो गर्म होती हैं। इसको गर्म हम यहाँ पर नहीं कहेंगे, लेकिन इसको हम वार्म कह सकते हैं, हल्की गर्म। गर्म किसकी तुलना में? जो यहाँ पे इस जगह का जो इन्वायरमेंट है, देखिए ये हवाएँ चलती हैं लेट विंटर जब जाड़ा ख़त्म हो रहा होता है और बसंत ऋतु शुरू हो रही होती है, तो हमें पता है इस पूरे क्षेत्र में खूब हिमपात होता है, खूब स्नोफॉल होता है। तो जब ये हवाएँ नीचे की तरफ उतरती हैं तो इनका तापमान, ऐसे तो ये ठंडी होती हैं, लेकिन जो इन प्लेन्स में, इन मैदानों का जो तापमान है, अगर उसकी तुलना में देखें जहाँ पर बर्फ़ पड़ी हुई है इन मैदानों में, उसकी तुलना में ये हवाएँ हम कह सकते हैं कि गर्म होती हैं। और जैसे ही ये हवाएँ यहाँ पर पहुँचती हैं इन मैदानी क्षेत्रों में, जब ये ढाल से नीचे उतरती हैं तो वहाँ की जो स्नो है, जो बर्फ़ है, वो एकदम से गायब हो जाती है। और इसीलिए इन हवाओं को कभी-कभी स्नो ईटर भी कहते हैं। और इसका महत्व ये है कि जैसे ही ये हवाएँ पहुँचती हैं, बर्फ़ वहाँ से जो ज़मीन पर पड़ी हुई थी मैदान पे वो ख़त्म हुई और तुरंत आप वहाँ पर वीट की कल्टीवेशन स्टार्ट कर सकते हैं, ग्राउंड आपका खाली हो जाता है। ये इसका इस क्षेत्र में रीजनल महत्व है। अगली Local Winds है सेंटा एना, जो कैलिफोर्निया में चलती है। देखिए ये इसकी लोकेशन है सेंटा एना की, हमने एरो बनाए, ये है सेंटा एना और ये इसका एरिया है। ये उत्तरी अमेरिका के, नॉर्थ अमेरिका के जो कोस्ट रेंज है, जो पैसिफिक कोस्ट पर पहाड़ हैं, उनके वेस्टर्न स्लोप से नीचे उतरती है और ये गर्मी के मौसम में चलती है। गर्मी के मौसम में चलने की वजह से एक तो ये पहले ही गर्म थी और उसके बाद जब ये पहाड़ की ढालों से नीचे उतरती है तो इसका टेम्परेचर और बढ़ जाता है, इसकी जो ड्राइनेस है, शुष्कता है, वो और बढ़ जाती है। और ये सारी स्थितियाँ क्रिएट करती है कैलिफोर्निया में कि अगर उस गर्मी के मौसम में जंगल में एक छोटी सी चिंगारी भी पड़ गई तो इस हवा में जो ड्राइनेस है उसकी वजह से वो छोटी सी चिंगारी भी बड़ी आसानी से एक बड़ी आग का रूप ले लेती है। इसके बाद नॉर्थ अमेरिका के हम लोग थोड़ा सा नॉर्थ ईस्ट भाग में चले। देखिए ये यहाँ पर हम कुछ एरो बना रहे हैं। यहाँ पर Local Winds चलती है जिसे हम लोग नॉर ईस्टर बोलते हैं, ये एरिया है इसका।
ये जाड़े के समय में चलती है, विंटर्स में चलती है। और विंटर्स में होता क्या है, प्रेशर बेल्ट्स के दक्षिण की तरफ खिसकने से ये एरिया आ जाता है पोलर winds के प्रभाव में, पोलर ईस्टर्लीज के प्रभाव में आ जाता है। और ये हवाएँ जब आर्कटिक ओशन से होती हुई और उसके बाद न्यू फाउंडलैंड के तट से होती हुई नॉर्थ अमेरिका में घुसती हैं, चूँकि ये समुद्र के ऊपर से आ रही हैं, ओशन पर से आ रही हैं, तो ये नम भी होती हैं, इनमें नमी भी होती है और ये पहुँचते ही उस एरिया के तापमान को और एकदम से कम कर देती हैं। अब बात कैनेडियन शील्ड की, नॉर्दर्न नॉर्थ अमेरिका की। देखिए जो ये हिस्सा है जहाँ पर अब हम एरो बना रहे हैं, ये पूरा एरिया हम लोग को पता है ये बहुत ही ठंडा है और ये होता है ब्लिजर्ड्स का, ये एरिया है ब्लिजर्ड्स का। ये पोलर हवाएँ होती हैं। जाड़े के समय में प्रेशर winds के, प्रेशर बेल्ट्स के दक्षिण की तरफ खिंचक खिसक जाने से ये पोलर एरिया की winds उत्तरी नॉर्थ अमेरिका के नॉर्दर्न पार्ट में आ जाती हैं और इनके पहुंचते इस पूरे एरिया का तापमान एकदम से कम हो जाता है। अब अगर हम लोग नॉर्थ अमेरिका की टोपोग्राफी देखें तो देखिए इसमें इधर की तरफ ये अपलेशियन माउंटेन्स है, इस पर अभी हम बहुत डिटेल नहीं करेंगे जब वर्ल्ड रीजनल पर आगे बात आएगी। और इधर हम लोगों ने देखा था कि रॉकी माउंटेन्स है। नॉर्थ अमेरिका में कोई भी माउंटेन ईस्ट से वेस्ट की तरफ नहीं है, पूरब से पश्चिम की तरफ नहीं है, जैसे कि आल्प्स है यूरोप में या हमारे यहाँ हिमालय है हमारे देश में। तो इसका रिजल्ट ये होता है कि ये जो नॉर्थ की ठंडी हवाएं हैं ये पूरे इस प्लेन्स को क्रॉस करती हुई और एकदम ये नीचे तक पहुँच जाती हैं, यहाँ तक आ जाती हैं। और इनको हम ये जाड़े के महीने में, और इनको हम लोग नॉर्दर बोलते हैं। ये एरिया आ जाता है नॉर्दर का, चूँकि ये जाड़े में चलती हैं तो ये हवाएं ठंडी होती हैं और ड्राई होती हैं। और अंत में देखते हैं ग्रेट लेक्स के रीजन को। यहाँ नवंबर के महीने में एक विंड चलती है जिसे इस एरिया में नवंबर विच कहते हैं। ऐसा क्यों, ज़रा इसको समझते हैं। देखिए नवंबर का महीना है तो पूरा नॉर्थ अमेरिका जो पूरा कॉन्टिनेंट है खूब ठंडा हो गया, लेकिन हम ये जानते हैं कि पानी गर्म होने में भी समय लेता है और ठंडा होने में भी समय लेता है। मतलब ये हुआ कि जो ग्रेट लेक्स का रीजन है ये उतना ठंडा नहीं हो पाता है जितना कि इसके आसपास के अगल-बगल का जो क्षेत्र है वो हो जाता है। और इसका रिजल्ट ये होता है कि जो ग्रेट लेक्स के ऊपर की हवा है ये अपेक्षाकृत कंपैरेटिवली गर्म होती है अपने आसपास के क्षेत्र से। और जब ये कंपैरेटिवली गर्म है, अपेक्षाकृत गर्म है, तो यहाँ पर एक हल्का सा आप कह सकते हैं लोकल स्तर पर लो प्रेशर का एरिया बनता है और इस लो प्रेशर के एरिया बनने से ये आसपास की हवाओं को अपनी तरफ खींचता है।
अब इस प्रोसेस में जो नॉर्थ से बहुत उत्तर से बेहद ठंडी हवाएँ हैं, ये उन्हें भी खींचता है और जो साउथ से अपेक्षाकृत गर्म हवाएँ हैं उनको भी खींचता है। तो ग्रेट लेक्स के ऊपर नवंबर के महीने में बेहद ठंडी और अपेक्षाकृत गर्म हवाएँ लगातार आपस में मिलती रहती हैं, मिक्स होती रहती है, जिससे यहाँ का जो वेदर है, जो मौसम है, वो एकदम से अनप्रिडिक्टेबल हो जाता है। इसका आप बहुत अच्छे से पूर्वानुमान नहीं लगा सकते और इससे वहाँ के जो एक आम जनजीवन है उसको बहुत परेशानी होती है और इसीलिए इसे शायद नवंबर विच, जो कि अपने आप में एक अपशगुन सा नाम है, इस हवा को ये नाम दिया गया है। अब बात लैटिन अमेरिका की Local Winds की, स्थानीय पवनों की। सबसे पहले हम देखते हैं नॉर्टे। ये कोल्ड और ड्राई विंड होती है और नॉर्टे का एरिया है साउथ का मेक्सिको का पार्ट। देखिए ये यहाँ पर, ये नॉर्थ में हमने ये मेक्सिको का पार्ट बनाया, ये नॉर्टे का एरिया है। नॉर्टे वास्तव में जो नॉर्थ अमेरिका की पोलर विंड्स हैं जो साउथ की तरफ खिसकते हुए ग्रेट प्लेन से होते हुए अमेरिका के सदर्न पार्ट में आ गई थी, अमेरिका के दक्षिणी भाग में आ गई थी, उन्हीं का ये एक एक्सटेंशन होता है जो मेक्सिको तक भी पहुँच सकती हैं और ये हवाएँ बेहद ठंडी और ड्राई होती हैं। इसके बाद दूसरी विंड आती है जोंडा। ये देखिए, ये एंडीज़ पे यहाँ हम बना रहे हैं, ये एंडीज़ पर्वत के जो एंडीज़ रेंज है, ये जोंडा का एरिया है। देखिए ये हमने बनाया, ये एंडीज़ का जो ईस्टर्न स्लोप्स है वहाँ से ये हवाएँ नीचे उतरती हैं और चूँकि ये नीचे उतरती हैं तो ये धीरे-धीरे करके गर्म हो जाती हैं और ये वैसे ही होती हैं जैसे चिनूक का इफ़ेक्ट हम लोगों ने देखा नॉर्थ अमेरिका में, और ये पेटागोनिया और इसके आसपास के एरिया का जो टेम्परेचर है उसको थोड़ा सा बढ़ा देती हैं, चीज़ों को थोड़ा सा कंफर्टेबल कर देती हैं। इसके बाद तीसरी विंड है पंपेरो। ये देखिए, ये पेम्पास से नाम लिया गया है, पेम-, पेम्पेरो का ये एरिया है, ये एरिया है पंपेरो का। ये पेम्पास में चलती हैं, ये पोलर विंड्स होती हैं, ये ठंडी और शुष्क होती हैं, ड्राई होती हैं। और जब ये ब्यूनस आयर्स जो अर्जेंटीना की कैपिटल है, जब ये उस एरिया में पहुंचती हैं तो वहाँ पर जो हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट होता है, उस समय का जो वेदर होता है उसको थोड़ा सा ये नॉर्मल कर देती हैं, जो स्थिति है उसको वहाँ के लोगों के हिसाब से थोड़ा सा बेहतर कर देती हैं। इसके बाद अगला आता है Local wind काजू। ये देखिए, ये काजू का एरिया है। ये एक्चुअल में ये ब्राज़ील के कोस्ट पर पहुंचती है। ये है काजू का एरिया। आ, ये साउदर्न हेमिस्फीयर की ट्रेड विंड्स है और ये जब पहुंचती हैं तो ये थोड़ी सी बारिश करती हैं कोस्ट पर, टेम्परेचर थोड़ा सा ह्यूमिड होता है, हल्का सा गर्म होता है टेम्परेचर, और ये फरवरी के महीने में ये ब्राज़ील में कार्निवल का सीज़न होता है, उस समय फेस्टिवल का सीज़न होता है, उस समय ये पहुँचती है। अब इस पर ध्यान दीजिएगा कि फरवरी का महीना है और ये हवाएँ समर्स होती हैं। क्यों? क्योंकि जो सीजन्स होते हैं हमारे वो सदर्न हेमिस्फीयर में उल्टे होते हैं। नॉर्थ में फरवरी में ठंड पड़ रही है तो दक्षिणी गोलार्ध में उस समय वहाँ पर गर्मी पड़ रही होती है। अब पंपेरो और काजू Winds के बीच में यहाँ पर उरुग्वे के कोस्ट की थोड़ी सी बात करेंगे। यहाँ पर एक Local Wind मिलती है जिसको हम लोग कारपेंटेरियो कहते हैं। इसको हम यहाँ सी ए से शो कर रहे हैं, कारपेंटेरियो। ये भी पोलर Winds का एक्सटेंशन है, समुद्र के ऊपर से आ रही है तो इनका टेम्परेचर कम होता है, ये कोल्ड होती है, लेकिन चूंकि ये ओशन के ऊपर से आ रही है तो ये अपने साथ में थोड़ी सी ह्यूमिडिटी भी लाती हैं, आर्द्रता भी लाती हैं और ये एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं कहाँ पर, उरुग्वे के एग्रीकल्चर, उरुग्वे और साउथ ब्राज़ील के एग्रीकल्चर पर। और अंत में पापा आ गए हो, देखिए ये, अ, सेंट्रल अमेरिका का कोस्ट है, यहाँ पर हम ये एरो बना रहे हैं, ये पापा आ गए हो, इसको हम यहाँ पी से शो कर रहे हैं। पापा आ गए हो, ये, अ, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की ट्रेड Winds है, व्यापारिक पवनें हैं जो करेबियन सी से होती हुई और फिर ये सेंट्रल अमेरिका ये जो नेक है उसको ये पार करती हैं, उसको क्रॉस करती हैं। इसके ईस्टर्न स्लोप्स पर ये खूब वर्षा करती हैं। क्यों? क्योंकि ये ओशन से, करेबियन सी के ऊपर से आ रही है। और लेकिन जब ये क्रॉस करके, अ, वेस्टर्न स्लोप्स की तरफ जाती हैं तो ये एक बार फिर से ड्राई हो जाती हैं। और इन हवाओं का जो सेंट्रल अमेरिका है, खास करके निकारागुआ कंट्री है, उसके और उसके आसपास के कंट्रीज़ का जो वेदर पैटर्न है उसको ये डिफाइन करने में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है। आइए अब अफ्रीका की कुछ Local Winds देखते हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट Local Wind हम लोग कह सकते हैं हारमाटन होती है। देखिए ये इसकी लोकेशन है वेस्ट अफ्रीका में। ये सहारा डेजर्ट से निकल करके वेस्ट अफ्रीका का जो कोस्ट है, जिसे हम लोग गिनी का तट भी बोलते हैं, यहाँ पर पहुँचती है। और जब ये इस कोस्ट पर पहुँचती है तो इसको यहाँ पर डॉक्टर या केप डॉक्टर भी कहते हैं। ऐसा क्यों कहते हैं? देखिए ये जो अफ्रीका का कोस्ट है, यहाँ पर ये ग्रीन कलर आप देख रहे हैं, खूब वेजिटेशन है, बारिश खूब होती है, इक्वेटोरियल क्लाइमेट है और पास में ओशन है। तो इन सबसे यहाँ पर जो ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर है, ये दोनों चीज़ें बहुत ज़्यादा होती है। और ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर जब दोनों ज़्यादा होगी तो वहाँ पर बहुत तरह की बीमारियाँ, मच्छर, इंसेक्ट और तरह-तरह की परेशानियाँ होती हैं। लेकिन ये जो हारमाटन है, चूँकि ये सहारा डेजर्ट से निकलती है, बेसिकली ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की ये ट्रेड Winds है। ये सहारा डेजर्ट से निकल करके ये सहारा से निकलती हैं और ये ट्रेड Winds है इक्वेटर की तरफ पहुँचती हैं, व्यापारिक पवनें हैं। और चूँकि ये डेजर्ट से आ रही हैं तो ये गर्म भी होती हैं, हॉट भी होती हैं और ड्राई भी होती है। और जैसे ही ये इस कोस्ट पर पहुँचती है, एकदम से यहाँ की ह्यूमिडिटी जो आर्द्रता है वो कम हो जाती है और मौसम सुहावना हो जाता है। इसीलिए इसको यहाँ पर डॉक्टर भी कहते हैं।
अब चलते हैं नॉर्थ अफ्रीका में। ये पूरा एरिया सहारा डेजर्ट का है और यहाँ पर गर्मियों में हवाएँ, ये देखिए ये यूरोप की तरफ बढ़ती हैं हवाएँ निकल करके। देखिए इसमें जो मेन विंड है वो तो सिरोको है, ये सिरोको ये मेन विंड है जो सहारा डेजर्ट से अफ्रीका से नॉर्थ की तरफ चल करके और यूरोप तक पहुंचती है। और जब, जब ये सहारा से ये हवाएं बनती हैं, चलती हैं आगे, तो ये बहुत गर्म और ड्राई होती हैं, लेकिन जब ये मेडिटेरियन सी के ऊपर से गुजरती हैं तो ये उसमें से आर्द्रता, पानी इवेपोरेट जो हो रहा है उसको एब्जॉर्ब करती है और इसे ले जा कर के साउथ यूरोप में जो आल्प्स पर्वत है उसके जो सदर्न स्लोप्स हैं, मेडिटेरियन सी की तरफ के जो स्लोप्स हैं, उस पर बारिश करती हैं। इन्हें यहाँ पर यूरोप में ब्लड रेन भी कहते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि ये सहारा से आ रही हैं तो इनके अंदर खूब सारी डस्ट होती है, खूब सारी सैंड के छोटे-छोटे पार्टिकल्स, बालू के पार्टिकल्स होते हैं जो आगे चल के मेडिटेरियन सी से आर्द्रता, जो ह्यूमिडिटी इनको मिली, पानी मिला और उसके साथ मिलकर के वर्षा करते हैं, तो ये बारिश काफ़ी मटमैली या रेड कलर की, लाल रंग की होती है, तो इसीलिए इसको यूरोप में, सदर्न यूरोप में ब्लड रेन भी कहते हैं। अब देखते हैं नॉर्थ अफ्रीका की कुछ और Local Winds को। देखिए इजिप्ट में ये खमसिन है, इसके बाद लीबिया में गिबली है और ट्यूनीशिया में चिली है। ये तीनों विंड्स भी, ये तीनों Local Winds भी सिरोको की ही तरह होती हैं, सहारा से बाहर की तरफ चलती हैं, यूरोप की तरफ आगे बढ़ती हैं और जब ये मेडिटेरियन सी के ऊपर से गुजरती हैं तो वहाँ से मॉइस्चर लेकर के और साउथ यूरोप में, बाल्कन पेनिनसुला वगैरह में बारिश करती हैं। अफ्रीका के सेंट्रल पार्ट को अगर हम लोग देखें तो ये हिस्सा है, यहाँ पर एक Local Wind चलती है जिसको हबूब बोलते हैं। ये हबूब का एरिया है जी। ये एरिया, अ, यहाँ पर अगर आप इस एरिया के साउथ की तरफ देखें तो, अ, फॉरेस्ट दिख रहा है, ग्रीनरी दिख रही है, इसके बाद सवाना के ग्रासलैंड्स हैं, इसमें डेजर्ट भी आ गया, यहाँ पर चाड बेसिन का भी ये कुछ हिस्सा पड़ता है और इसके ईस्ट में इथोपिया के हाईलैंड्स हैं, अफ्री-, ईस्ट अफ्रीका के हाईलैंड्स पड़ते हैं। तो ये सारी चीज़ें मिल करके यहाँ पर पानी भी है, वेजिटेशन भी है, ग्रासलैंड्स भी है, डेजर्ट भी है, हाईलैंड्स भी है, तो ये सब मिल करके एक अनस्टेबल सी स्थिति बनाते हैं, जिसकी वजह से ये Local Wind यहाँ पे धूल भरी हवा चलती है और इसका कोई एक सेट पैटर्न नहीं है कि ये किस दिशा से किस दिशा में चलेगी या साल के किस समय चलेगी। आइए अब अफ्रीका से हम लोग थोड़ा नॉर्थ की तरफ चलते हैं, यूरोप की Local Winds देखते हैं। देखिए इसमें सबसे जो पहली विंड हमने लिया है वो फॉन है। ये वार्म और ड्राई विंड है, ये गर्म और, अ, ड्राई, अ, शुष्क हवा होती है। और ये जो आल्प्स की पहाड़ियाँ हैं इसके नॉर्दर्न स्लोप से ये नीचे उतरती है। देखिए ये आल्प्स की पहाड़ियाँ हैं और इसके ये नॉर्दर्न स्लोप से उतरती है।
और ये जो नॉर्दर्न पार्ट है यूरोप का, यहाँ पे, यहाँ जाड़े में और बसंत के जो स्प्रिंग्स के पहले का सीज़न है, वहाँ पर खूब बर्फ़ पड़ी रहती है और ये हवाएँ जब नीचे उतरती है, डिसेंड करती है तो धीरे धीरे करके गर्म होती है और जब ये पहुँचती है नीचे तो वहाँ की स्नो को मेल्ट करती हैं। इनका बड़ा महत्व होता है क्योंकि स्नो की मेल्टिंग के बाद जो पानी अवेलेबल होता है, वो जो अंगूर की यहाँ पर खूब खेती होती है इस एरिया में, तो अंगूर की खेती के लिए जो पानी मेल्ट होता है वो बड़ा महत्वपूर्ण होता है। तो ये बात हुई फ्लॉन की। इसके बाद फ्रांस में एक बेहद ठंडी और ड्राई विंड चलती है, मिस्ट्रल जिसे बोलते हैं। ये मिस्ट्रल का एरिया है फ्रांस में। ये कोल्ड और ड्राई विंड है, ये नॉर्थ अटलांटिक ओशन से होती हुई अंदर की तरफ पहुंचती है कॉन्टिनेंट में, और जब ये पहाड़ों की एक सकरी घाटियों से गुजरती है तो ये काफ़ी तेज़ स्पीड भी ले सकती है और इससे इस एरिया में जो एविएशन है, हवाई जहाज़ वगैरह जहाँ पर लैंड करते हैं एयरपोर्ट से, तो उनके लिए कभी-कभी ये दिक्कत भी पैदा करती है। इसके बाद स्पेन के अगर हम दक्षिणी भाग में देखें तो मेडिटेरियन सी से होती हुई और दक्षिणी स्पेन की तरफ ये हवा चलती है, इसको लिवांट बोलते हैं। ये बहुत ठंडी हवा होती है और चूँकि मेडिटेरियन सी के ऊपर से आ रही है तो इसके अंदर कभी-कभी ह्यूमिडिटी भी होती है, इससे थोड़ी बहुत बारिश भी हो सकती है। अब आते हैं थोड़ा ईस्ट यूरोप की तरफ। देखिए ये बाल्कन पेनिनसुला है और यहाँ से होती हुई देखिए ये बाल्कन पेनिनसुला जो अर्स्टवाइल पहले का यूगोस्लाविया था, अब यहाँ पे स्लोवेनिया, क्रोएशिया, ये इधर इटली है, यहाँ बीच में एड्रियाटिक सी है। देखिए ये पूरा एरिया है बोरा का। ये कॉन्टिनेंट से होती हुई आ रही हैं हवाएं, तो ये ठंडी होती हैं, ड्राई होती है। ये जब एड्रियाटिक सी के ऊपर से गुजरती हैं तो थोड़ा बहुत मॉइस्चर ले सकती हैं, जिससे कि इटली के कोस्ट पर, इटली का ईस्टर्न कोस्ट है, इस पे ये थोड़ी बहुत बारिश करती है। अब अगर हम लोग यूरोप के नॉर्थ में चलें तो देखिए ये सेंट्रल एशिया और जो इसका पार्ट है, आप कह सकते हैं रशा का जो कॉर्नीफर बेल्ट है, टुंड्रा बेल्ट है, यहाँ से लेकर के सेंट्रल एशिया में दो हवाएं चलती है। नॉर्दर्न पार्ट में पुरगा चलती है, ये पुरगा का एरिया है, और इसके थोड़ा सा साउथ में बुरान चलती है। ये दोनों हवाएं बहुत ठंडी होती हैं, पोलर Winds हैं, ड्राई होती है और ये जहाँ भी पहुँचती है वहाँ पर का जो तापमान है उसको बहुत कम कर देती है। कभी-कभी इनके साथ बर्फीले तूफान भी चलते हैं। और अगर हम थोड़ा सा और नॉर्थ यूरोप की तरफ चलें तो हमने देखा था यहाँ पर एक हवा, कनाडा में भी ये टर्म यूज़ किया गया था, ब्लिजर्ड। ये विंड होती बेसिकली ये बर्फीले तूफान होते हैं, बर्फ़ के छोटे-छोटे पार्टिकल्स इनके साथ हवा के साथ तेज़ी से आगे की तरफ बढ़ते हैं। ये पोलर Winds हैं और ये जहाँ भी जाते हैं वहाँ का पूरा जो टेम्परेचर है वो सब ज़ीरो हो जाता है। हम कह सकते हैं कि सारी चीज़ें जम जाती हैं। तो ये ब्लिजर्ड का एरिया है जो नॉर्थ यूरोप का, और यहाँ पे विजिबिलिटी बहुत कम हो जाती है, तो जो शहर वगैरह है, जो ट्रांसपोर्ट है, उसको भी ये बहुत ख़राब ढंग से प्रभावित करती है। अब देखते हैं एशिया की स्थानीय पवनों को, Local Winds को। इसमें सबसे पहले हमने लिया है लू के बारे में हम बात करेंगे। देखिए ये लू का एरिया है, ये नॉर्थ इंडिया जो गंगा का मैदान है, राजस्थान से निकल करके जो गंगा का मैदान का एरिया है, हम लोग सब परिचित हैं लू से। और ये गर्मी के समय में चलती है, ये बहुत ही गर्म और ड्राई विंड होती है और जहाँ भी ये पहुँचती है एकदम से वहाँ के तापमान को बढ़ा देती है। और आर्द्रता इतनी कम होती है इसकी, जो ह्यूमिडिटी है इसमें इतनी कम होती है कि अगर आप सही से प्रिकॉशन ना लें तो वो सन स्ट्रोक भी हो सकता है, आदमी की डेथ भी हो सकती है। इसी क्रम में हम देखें थोड़ा सा ईस्टर्न इंडिया में जो बांग्लादेश का एरिया है, हमारा ईस्टर्न पार्ट है, यहाँ पर एक विंड चलती है, ये एरिया है काल बैसाखी का। देखिए ये समर्स के समय में चलती है, गर्मी के टाइम में टेम्परेचर्स खूब हाई है पूरे गंगा के मैदान के, लो प्रेशर का सिस्टम है। और ये लो प्रेशर के सिस्टम जो निम्न दाब का क्षेत्र है, ये बंगाल की खाड़ी से हवाओं को अपने तरफ खींचता है और कभी-कभी एकदम से लोकल स्तर पर तूफान की तरीके से बनते हैं और तेज़ बारिश होती है, जो हम लोग कभी-कभी फील करते हैं हमारे यहाँ गर्मी के मौसम में होती है। अब बात करते हैं अरेबियन डेजर्ट की, थोड़ा सा वेस्ट की तरफ हम लोग चलें, वेस्ट एशिया में चलें तो यहाँ पर दो प्रोमिनेंट Winds हैं। एक है सिमून, ये सिमून का एरिया है, ये एरिया सिमून का है, ये सऊदी अरेबिया में जो डेजर्ट है ये यहाँ पर है। और दूसरी है शामल, ये इराक में चलती है, ये शामल का एरिया है, ये शामन का शामल का एरिया है और ये सिमून का एरिया है। ये दोनों बहुत ही गर्म और ड्राई Winds होती हैं, गर्मी के मौसम में चलती हैं और इनके साथ में काफ़ी धूल भरी आंधियाँ, बालू, डस्ट, ये सारी चीज़ें चलती है। जैसे हमारा लू है उसी नेचर की होती है, लेकिन ये और लोकल स्तर पर होती है। अब हम लोग मेसोपोटामिया या इराक से थोड़ा सा नॉर्थ में चलें तो देखिए यहाँ पर दो बड़ी वाटर बॉडीज़ मिलती हैं। एक ब्लैक सी है, कैस्पियन सी का एरिया है, और इसका जो नॉर्दर्न पार्ट है कैस्पियन सी का, यहाँ पर एक Local विंड चलती है जिसको काजरी बोलते हैं। ये ठंडी और ड्राई विंड होती है और बेसिकली ये यहाँ पर जो लैंड और वाटर का डिफरेंशियल है, जो अंतर है, ये उसकी वजह से जनरेट होती है। अब एक हम लोग जापान में देखें, यहाँ पर एक Local विंड है ओरोशी।
ये वार्म होती है, ड्राई होती है। देखिए, जापान टेम्परेट एरिया है, शीतोष्ण क्षेत्र है, तो यहाँ पर गर्म हवा के गर्म होने का कोई इस तरह का जोग्राफिकल रीज़न नहीं है। लेकिन जब यह चूँकि ये हवाएँ हॉन्शू के आइलैंड में पहाड़ों से स्लोप से नीचे उतरती है, पैसिफिक कोस्ट की तरफ नीचे उतरती है, तो जो हवाओं का एक नेचुरल प्रोसेस है कि जब वो नीचे उतरेगी तो वो गर्म होगी, वो वार्म होगी, तो ये नीचे उतरती हुई हवा थोड़ा सा गर्म हो जाती है और इसका बड़ा महत्व है जापान के एग्रीकल्चर में, इस एरिया के कृषि में। और अंत में बात ऑस्ट्रेलिया या ओशिनिया की। देखिए, इसमें जो पहली और सबसे महत्वपूर्ण हम कह सकते हैं Local Winds है, स्थानीय पवन है, वो है ब्रिक फील्डर। देखिए, ऑस्ट्रेलिया का ये जो पूरा सेंट्रल पार्ट है ये सब डेजर्ट है। देखिए, ये जो पूरा एरिया है ये सब डेजर्ट है और जब यहाँ पे गर्मी पड़ती है दिसंबर और जनवरी के महीने में तो ये एरिया और भी गर्म हो जाता है और इस पूरे हीटेड लैंडमास से इसका एक बड़ा एरिया में यहाँ से हवाएँ निकल करके गर्म हवाएँ बाहर की तरफ फैलती हैं और उन्हीं में से हवाएँ जब ये ऑस्ट्रेलिया के साउथ कोस्ट पर पहुँचती है तो यहाँ पहुँचने वाली Winds को ब्रिक फील्डर कहते हैं। ये ब्रिक फील्डर है, ये बहुत ही गर्म और ड्राई हवाएँ होती हैं और ये ऑस्ट्रेलिया में काफ़ी अनकम्फर्ट भी क्रिएट करती है। कभी-कभी ये जो यहाँ से गर्म हवाएँ हैं निकल करके, और ये बड़ी धूल भरी भी होती है, डस्ट होता है, साथ में थोड़े सैंड के पार्टिकल्स होते हैं और इनका प्रभाव इतना होता है कि ओकेजनली ये न्यूजीलैंड तक भी पहुँच सकती है। ये इस जगह पर भी पहुँच जाती है, न्यूजीलैंड के जो आप कह सकते हैं वेस्टर्न कोस्ट है इसका। और जब ये न्यूजीलैंड पर पहुँचती हैं यही हवाएँ, ये तो इसको हम लोग नॉर्वेस्टर बोलते हैं। ये नॉर्वेस्टर Winds होती हैं। क्योंकि ये सब यहाँ पर तो ये हॉट और ड्राई थी, गर्म थी और शुष्क थी, लेकिन जब ये पैसिफिक ओशन के ऊपर से गुजरती हैं तो ये थोड़ा मॉइस्चर पिक कर सकती हैं, उठा सकती हैं, जिससे यहाँ पर थोड़ी बहुत बारिश भी हो सकती है। और तीसरी यहाँ पर जो प्रमुख स्थानीय पवन है, ये देखिए, ये ऑस्ट्रेलिया का south Australia, south west Australia का जो कोस्ट है, जहाँ पर इनका महत्वपूर्ण शहर पर्थ है, यहाँ पर ये एरिया पूरा गर्म है, ये पूरा। लेकिन जब यहाँ से सी ब्रीज चलती है, देखिए ये sea breeze, land breeze, sea breeze, हम लोग इस पर बात कर चुके हैं पहले, आ, पहले के लेक्चर्स में। जब ये सी ब्रीज यहाँ से अंदर आती है तो इन सी ब्रीज का टेम्परेचर कम होता है, ये अपेक्षाकृत ठंडी होती है और जिनके पहुँचने से यहाँ पर जो एक इंटेंस हॉट वेदर है, जो गर्म वेदर है, वो हल्का सा प्लेजेंट हो जाता है, जो ऑस्ट्रेलिया में यहाँ पर इन लोगों को कंफर्ट प्रोवाइड करता है। और इसीलिए इन Winds को फेरोडॉक्टर या डॉक्टर कहते हैं या फर्मेंटल डॉक्टर भी कहते हैं। यहाँ पर ये फेरो डॉक्टर कहते हैं। तो ये तीन देखिए यहाँ की ओशिनिया की Local Winds हैं। इसी के साथ में हमने तीन विंड्स और मेंशन किया है, रोरिंग फोर्टीज़, फ्यूरियस फिफ्टीज़ और श्रीकिंग सिक्सटीज़। यहाँ एक बात का ध्यान दें कि ये तीनों Local Winds नहीं हैं। अगर ये Local Winds नहीं है तो हमने इसको Local Winds के वीडियो में क्यों ऐड किया, और दूसरा उसमें भी हम इसे ऑस्ट्रेलिया के साथ क्यों बता रहे हैं, ज़रा इस बात को समझते हैं। बेसिकली ये रोरिंग फोर्टीज़ जिसे हम लोग गरजती चालीसा, फ्यूरियस फिफ्टीज़ जिसे भयंकर पचासा और श्रीकिंग सिक्सटीज़ जिसे चीखती साठा भी कहते हैं, ये चालीस पचास साठ ये अक्षांश या लैटिट्यूड को इंगित कर रहा है। तो देखिए ये ऑस्ट्रेलिया में ये इस तरीके से यहाँ पर रोरिंग फोर्टीज़ है, इसके बाद फ्यूरियस फिफ्टीज़ है और ये श्रीकिंग सिक्सटीज़ है। ये फोर्टी है, ये फिफ्टी है और ये सिक्सटी है। ये एक्चुअली में दक्षिणी गोलार्ध की पछुआ पवने हैं। अब इसके साथ में ये रोरिंग और फ्यूरियस और सिक्सटीज़ और श्रीकिंग इस तरह का नाम क्यों ऐड हुआ है? अगर हम लोग वर्ल्ड मैप को देखें तो दक्षिणी गोलार्ध में सदर्न हेमिस्फीयर में 40 से लेकर के 60-70 डिग्रीज लैटिट्यूड्स के बीच में लैंड एरिया बहुत कम है और लैंड एरिया कम होने की वजह से ये वेस्टर्ली विंड्स जब चलती हैं तो इन्हें किसी भी तरह का अवरोध, किसी भी तरह का ऑब्स्टिकल या हम कह सकते हैं रुकावट नहीं मिलती है। और ये पूरे ग्लोब पे चारों तरफ ये 40, 50 और 60 डिग्री साउथ लैटिट्यूड्स पर तेज़ रफ्तार से घूमती रहती है। और यही कारण है कि ये अवरोध नहीं होने से ये बड़ी इनॉर्मस स्पीड ले लेती है और इनके साथ में जो नीचे समुद्र है, चाहे वो सदर्न ओशन हो, अटलांटिक हो, पैसिफिक ओशन का पार्ट हो, उसमें जो लहरें हैं वो भी काफ़ी ऊंची ऊंची उठती हैं। अब यहाँ पर ये Local Winds के कंटेक्स्ट में हमने ऑस्ट्रेलिया में इनका नाम क्यों यहाँ पर ऐड किया है, ऑल्दो ये Local Winds नहीं है। देखिए यहाँ पर अगर हम लोग रोरिंग फोर्टीज़ को देखें तो ये आता है 40 डिग्री लैटिट्यूड, ये पड़ता है टेस्मानिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, और ये न्यूजीलैंड का भी काफ़ी हिस्सा 40 डिग्री लैटिट्यूड के साउथ में है। मतलब ये 40, 42, 47 न्यूजीलैंड का जो साउथ आइलैंड है वो 40 डिग्रीज के साउथ में आता है, 50 और 40 और 50 डिग्री साउथ लैटिट्यूड्स के बीच में है। जब यहाँ पर विंटर होती है, मतलब सन की डायरेक्ट रेज लंबवत किरणें ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर होती है, तो ये सारी प्रेशर बेल्ट्स नॉर्थ की तरफ शिफ्ट होती हैं। और जब ये जो उपध्रुवी सब पोलर हम कह सकते हैं निम्न दाब की पेटी है, जो लो प्रेशर की बेल्ट है, जहाँ पर ये वेस्टर्ली Winds पहुँच रही हैं पछुआ पवनें, ये भी शिफ्ट होकर के नॉर्थ की तरफ आ जाती है। और इसके नॉर्थ में आने की वजह से ऑस्ट्रेलिया का जो सदर्न पार्ट है, न्यूजीलैंड का है और तमाम छोटे बड़े आइलैंड्स हैं ओशिनिया में, पैसिफिक ओशन में, वो इन हवाओं के आप कह सकते हैं चपेट में आ जाते हैं या ये हवाएँ उन आइलैंड्स या उन एरियाज पर से गुजरने लगती हैं। और जिस दौरान ये प्रेशर बेल्ट के शिफ्ट होने से नए एरियाज़ में पहुंचती हैं और वहाँ के वेदर को आप कह सकते हैं ऑल्टर करती हैं, उसमें बदलाव लाते हैं एक लोकल स्तर पर कुछ समय के लिए। तो इसलिए हमने इन Winds का जो प्रभाव पड़ता है उसको हमने Local Winds के साथ ऐड किया है, जबकि वास्तव में जैसा हमने पहले बताया ये Local Winds नहीं है, ये सदर्न हेमिस्फीयर की वेस्टर्ली Winds है। तो सभी continents की मेजर Local Winds को एक बार डिस्कस करने के बाद अब बारी आती है आज की समरी की। देखिए आज हम लोगों ने क्या प्रमुख बातें की। पहला, जो स्थानीय पवनें होती हैं ये ठंडी और गर्म दोनों हो सकती हैं और ये इस पर निर्भर करता है कि उसका जो सोर्स रीजन है जहाँ से स्टार्ट हो रही है वो कैसा है। जैसा हमने उदाहरण ब्लिजर्ड को देखा जो बहुत ठंडी हवाएँ होती हैं और लू देखा जो हमारे यहाँ चलती है और हम लोग सब जानते हैं कि लू क्या होता है, कितना गर्म होता है। इसके बाद Local Winds ये परिवर्तित होती हैं, इनमें परिवर्तन बदलाव आता है। कैसे? जब ये पहाड़ों के स्लोप्स पर चढ़ती या उतरती हैं, जिसका उदाहरण हम लोगों ने चिनूक और फ्लॉन को देखा। इसके बाद जो स्थानीय पवनें हैं ये जनरेट हो सकती हैं by presence of large water bodies. अगर काफ़ी बड़ा मान लीजिए कॉन्टिनेंटल एरिया और बीच में उसमें कहीं पर कोई बड़ी वाटर बॉडी है, जैसे कि नॉर्थ अमेरिका में ग्रेट लेक्स का रीजन है या सेंट्रल एशिया में कैस्पियन सी है, इससे भी Local Winds जनरेट हो सकती हैं लैंड एंड वाटर के आप कह सकते हैं अंतर से, जिसका उदाहरण हम लोगों ने देखा नॉर्थ अमेरिका में नवंबर विच और कैस्पियन सी के नॉर्थ में काजरी चलती है। और फाइनली हम लोगों ने देखा कि ये Local Winds इनके पहुंचने से बड़े ही ड्रामेटिकली एकदम तेज़ी से टेम्परेचर बढ़ सकता है, टेम्परेचर घट सकता है। तो निश्चित रूप से इनका एक बड़ा इम्पैक्ट होता है उस क्षेत्र की कृषि पर और ह्यूमन रिस्पांस पर भी। अगर एकदम से टेम्परेचर दो चार डिग्री बढ़ गया या एकदम से दो चार डिग्री टेम्परेचर घट गया तो निश्चित रूप से ह्यूमन रिस्पांस भी बड़ी प्रोमिनेंट होती है। जैसा हम लोग अपने यहाँ देखते हैं आ, इंडिया में कि लू आई तो कैसे हमारा बिहेवियर चेंज हो जाता है, या विंटर्स में अगर कोल्ड वेव्स आती है जिसको हम लोग शीतलहरी कहते हैं तो विद इन डेज हम लोगों का कपड़ा, रहन सहन, पहनावा सब कुछ ये परिवर्तित कर देती है। और अंत में बारी थिंकिंग ज्योग्राफिकली की।
Sirocco is hot but norther is a cold wind, although they both blow on the same latitude and same hemisphere. Sirocco और नॉर्दर ये दोनों लगभग एक ही अक्षांश पर चलती हैं और एक ही गोलार्ध में भी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में पाई जाती हैं, चलती हैं, लेकिन इनमें सिरोक्को एक हॉट Local Winds है और नॉर्दर कोल्ड Local Winds है। ऐसा क्यों, इस पर थोड़ा विचार करिएगा। अब रेफरेंस और फर्दर रीडिंग्स के लिए आप लोग सबसे पहले एनसीईआरटी की किताब पढ़ सकते हैं, क्लास इलेवेंथ की फंडामेंटल्स ऑफ फिजिकल ज्योग्राफी या भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत, इंग्लिश हिंदी दोनों में अवेलेबल है। और उसके बाद आप फिजिकल ज्योग्राफी या भौतिक भूगोल का स्वरूप सवीन सिंह जी की किताब है, प्रबालिका पब्लिकेशन से, इसको आप कंसल्ट कर सकते हैं। और एक अहम बात, अभी तक के लेक्चर्स जितने भी हुए हैं उस पर आपकी जो भी क्वेरीज हो, क्लैरिफिकेशन हो, आपके क्वेश्चंस हो, उनको आप नीचे दिए गए इस व्हाट्सएप नंबर पर उनको आप मैसेज कर सकते हैं। आगे हम लोग जब भी, अ, थिंकिंग ज्योग्राफिकली के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे एक अलग सेशन में, तो जो आपकी क्वेरीज हैं उनको भी हम लोग उन्हीं क्वेश्चंस के साथ में इनकॉर्पोरेट कर लेंगे।